अस्सलाम friends, welcome to Ai Tech 97। मैं हूं अब्दुल मजीद और ये आज हमारी वीडियो सीरीज़ का सातवां लेक्चर है। तो पिछले लेक्चर में हमने देखा था कि हम अपने blogger के लिए पेजेस को किस तरह बनाएंगे और जो हमारे प्रीमियम थीम के अंदर जो पेजेस दिए गए हैं ये वाले, आपने इसके कोड को कैसे ऐड करना है ध्यान के साथ और इसमें कौन-कौन सी चेंजिंग आपने करनी है यह हम पिछली वीडियो में देख चुके हैं। ठीक है, अगर आपने ये वीडियो मिस कर दिया तो आप जाके देखें ताकि नेक्स्ट आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि हम नेक्स्ट वीडियो में इन सब पेजेस को बैक लिंक के तौर पर यूज़ करना सीखेंगे कि हम आ, किसी भी अपनी कैटेगरी के अंदर किस तरह से इसको ऐड करेंगे, वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में देख रहे हैं। इसलिए अगर आपने पहले वीडियो नहीं देखी तो उसको काइंडली पहले वॉच करें। तो उसके बाद हम अपने blogger पे आते हैं। तो आज हम सीखेंगे कि हमने ये हेडर मेन्यूज़ हैं इसको आपने किस तरह से एडिट करना है। ठीक है, तो यहाँ पे आपने blogger में आ जाना है। ठीक है, यहाँ पे लेआउट में आ जाना है। लेआउट में आने के बाद ठीक है, आपने यहाँ पे स्क्रॉल करना है नीचे और यहाँ पे लिखा हुआ है स्क्रॉल मेन्यू, यहाँ पे आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये वो मेन्यूज़ हैं जो आपके मेन पेज पे यहाँ पे शो हो रहे थे। ठीक है, यहाँ पे अगर आप ये प्रीवियस बने हुए हैं, अगर आप इसको एडिट करना चाहें तो इस पर क्लिक करें और यहाँ से आप इसको इजीली ऐड कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि मैं यहाँ पे जस्ट टेक का नाम लिख रहा हूँ, यहाँ पे आप अपनी कैटेगरी अपने मुताबिक कोई भी कैटेगरी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारे पेजेस हैं और यहाँ पे इसके पीछे लिंक्स हैं। आपने ये लिंक्स कैसे लगाने हैं वो मैं आपको अभी बताता हूँ। अगर आपने पेजेस वाला सेक्शन नहीं देखा तो आप काइंडली देखें, क्योंकि हम अभी इस साइट मैप के पीछे ये लिंक लगाने वाले हैं पेजेस वाला, वो कैसे लगाएंगे ये मैं आपको आज बताऊंगा अभी विद इन सेकंड्स में। ठीक है, तो यहाँ पे मैं इसको फ़िलहाल कुछ भी नहीं यहाँ पे ऐड कर रहा। ठीक है, मैं इसको सेव कर रहा हूँ। ठीक है, यहाँ पे ये साइट मैप का ऑप्शन है, यहाँ से आप इसको इजीली एडिट कर सकते हैं। ठीक है, वीडियो में हमने इसको टेक का नाम दिया, यहाँ पे हम रिलोड करते हैं तो यहाँ पे ये चेंज हो जाएगा टेक के नाम से। ठीक है, जो भी एडिटिंग आपने करनी है, कोई भी कैटेगरी सेट करनी है तो यहाँ से आप कर सकते हैं। अब मैं बताता हूँ कि पेज को आपने किस तरह यहाँ पे आपने बैक लिंक में यूज़ करना है। तो यहाँ मैं पेजेस सेक्शन में आ जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे हमने तीन पेज बनाए थे, आप यहाँ पे मल्टीपल पेजेस बना सकते हैं, जैसे कि टर्म एंड कंडीशन का, प्राइवेसी का। ठीक है, आप यहाँ पे पेजेस या डिस्क्लेमर का पेज आप यहाँ पे बना सकते हैं इजीली। ठीक है, जस्ट हमने तीन पेजेस बनाएंगे, इस तरह आप दूसरे पेज भी बनाएंगे, वो भी मैं आपको बताऊंगा कि आपने किस तरह से ऐड करने हैं। तो उसके बाद फॉर एग्जांपल हमने अगर साइट मैप के पीछे अपना लिंक ऐड करना है, साइट के पे जितने भी हमारे पोस्ट होंगे वो सारे हमारे साइट मैप में शो हों। उसके लिए यहाँ पे आई बटन है, पहले आपने इसको बना लेना है। ठीक है, ये आप कोड देख रहे हैं, ये सारा किस तरह एडिट होगा ये प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो मैं यहाँ से जस्ट यहाँ पे आई बटन पे राइट क्लिक करता हूँ, यहाँ से मैं इसको कॉपी लिंक कर देता हूँ। कॉपी लिंक करने के बाद आपने यहाँ पे लेआउट में दोबारा आना, दोबारा आने के बाद यहाँ पे आपने स्क्रॉल मेन्यू में आना है, ठीक है। आने के बाद और यहाँ पे आपने ये blogger का साइट मैप है, यहाँ पे आपने आना है और यहाँ पे आपने इसको कंट्रोल यहाँ पे बी कर देना है, ठीक है। यहाँ पे पेस्ट मैं कर देता हूँ तो ये हमारा साइट मैप है, यहाँ पे हम इसको सेव करते हैं और यहाँ हम इसको फाइनल सेव कर चुके हैं और यहाँ पे हम इसको रिफ़्रेश करते हैं, ठीक है। अब रिफ़्रेश हमने कर दिया इस चीज़ को, ठीक है। ये हमारी कैटेगरीज वगैरह थी। हम यहाँ पे साइट मैप पे क्लिक करेंगे तो देखते हैं कि हमारा जो लिंक है वो काम कर रहा है या नहीं। यहाँ हम साइट मैप पे क्लिक करेंगे तो ये देखें हमारा साइट मैप यहाँ पे लोड हो रहा है। ये लोड इसलिए हो रहा है क्योंकि हमने अभी तक कोई पोस्ट नहीं की है। अगर हम यहाँ पे कोई पोस्ट करते तो यहाँ पे आपको साइट मैप में सब चीज़ें दिखाई देती। आपको एक पोस्ट भी करके अभी दिखाता हूँ ताकि हमारे साइट मैप में वो पोस्ट शो हो। किस तरह होगी, तो सबसे पहले हम आ जाते हैं यहाँ पे, हम पहले इसको थोड़ा सा सेट कर लें और ये हमारे टेक का नाम शो हो रहा है और सर्च में हम यह चाहते हैं कि यहाँ पे हम टेक का नाम शो हो, ठीक है। यहाँ पे हम इस टेक कैटेगरी में एक पोस्ट ऐड करेंगे। कैसे करेंगे, तो यहाँ पे आप पोस्ट का सेक्शन है, यहाँ पे शो है, यहाँ पे आपने क्लिक करना है और यहाँ पे पोस्ट पे क्लिक करना है। तो हमारे पेजेस की तरह ही ये भी बिल्कुल इसी तरह हमारी पोस्ट बनेगी। हम यहाँ पे नाम दे देते हैं। अगर आप कोड के साथ लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे आप कोड के साथ लिख सकते हैं, लेकिन हम कोड के साथ नहीं लिखेंगे बल्कि ईजीली इंटरफेस के ज़रिए लिखेंगे। हम यहाँ पे कंपोज व्यू पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे आपने अपना आर्टिकल लिखना टाइप करना है, ठीक है। और उसके साथ ही यहाँ पे आपके आ, यहाँ पे फ़ॉन्ट स्टाइल है। यहाँ पे अगर आप कुछ और ऐड करना चाहें तो यहाँ से फ़ॉन्ट स्टाइल को अपने ऐड कर सकते हैं। यहाँ से आप टेक्स्ट को छोटा बड़ा कर सकते हैं, ठीक है, कैपिटल भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप heading, sub headings, banner heading यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। ये बोल्ड है, अटैलिक है, अंडरलाइन है, ठीक है। यहाँ पे कलर्स हैं और यहाँ पे आप बैकलिंक लगा सकते हैं, इमेज ऐड कर सकते हैं, वीडियो, यहाँ पे इमोजी, यहाँ पे आप इसको अलाइन कर सकते हैं, ठीक है, जस्टिफाई कर सकते हैं और यहाँ पे आप इसको इंटेंट कर सकते हैं, या आप बुलेट यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, पॉइंट्स के लिए आप, और यहाँ पे आप नंबरिंग लगा सकते हैं और यहाँ पे आप बहुत सारे मल्टीपल ऑप्शन आप इनको अपने blogger में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो फाइनली हमने ये एक पोस्ट कर दी है। पोस्ट करने के बाद यहाँ पे हम कुछ लिख देते हैं हेलो। तो यहाँ पे आप लेबल लगाएंगे जिस कैटेगरी में आप इसको ऐड करें। कैटेगरी आपने लाजमी ऐड करनी है ताकि blogger में वो सही से शो हो पोस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे हमने कोई भी कैटेगरीज जो आपने बनाई हो यहाँ पे आप जस्ट उसका नाम लिखेंगे और आप इसको इस तरह कर देंगे। तो ये अगर आप परमा लिंक को एडिट करना चाहें, वैसे तो ये ऑटोमेटिक बना देगा, लेकिन अगर आप इसको दोबारा कस्टम आप परमा लिंक बनाना चाहें तो यहाँ से बना सकते हैं इजीली। और उसके बाद अगर आप इसको पब्लिश टाइम है, जो शेड्यूल अगर सेट करना चाहें तो यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पे अगर लोकेशन रखना चाहें वो भी कर सकते हैं और अपने इसकी जो डिस्क्रिप्शन है वो यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। तो हम इसको बाद में फाइनली हर चीज़ को क्लियरली देखेंगे कि पोस्ट को हमने SEO ऑप्टिमाइज़ कैसे करना है, ठीक है। हम कंटेंट को कैसे लिखेंगे वो सारी चीज़ें हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। फ़िलहाल अभी हम इस पोस्ट को साइट मैप पे शो करवाएंगे, ठीक है। यहाँ पे मैं पब्लिश पे क्लिक करता हूँ तो ये हमारी जो पोस्ट है ये पब्लिश हो चुकी है। यहाँ से हम इसको व्यू कर सकते हैं। तो ये हमारी पोस्ट है, ठीक है। इसमें हमने लिखा है hello this is a demo post. तो इसके बाद हम यहाँ पे आ जाते हैं अपने होम पेज में। होम पेज में आने के हमने देखना है कि ये हमारी पोस्ट शो हो चुकी है, ठीक है। यहाँ पे हम देख रहे हैं ये साइट मैप पे भी शो हो रही है कि नहीं। तो हम साइट मैप पे क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पे हमारे साइट मैप में टेक कैटेगरी में ये हमारी पोस्ट शो हो रही है। इस तरह से आप अपनी पोस्ट को शेयर कर सकते हैं और यहाँ पे मल्टीपल कैटेगरीज आप जितनी भी बनाना चाहेंगे तो यहाँ पे इजीली बना सकते हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।